आपके मन में काफ़ी क्वेश्चन आए होंगे कि यार मार्केट को क्या हो गया, मार्केट चल क्यों नहीं रहा है, मार्केट में दिक्कत क्या है। इसलिए मैं आपको एक पास्ट फाइनेंशियल क्राइसिस दिखाना चाहता हूं जो है 2007-2008 का सबसे बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस आया था। और अगर आप देखते हो तो 2007 और 2008 के अंदर जो मार्केट थी करीब करीब साढ़े पाँच हज़ार से लेकर के 6200 के आसपास चल दिख रहा था आपको निफ्टी। उसके बाद जब क्रैश आया तो उसके बाद आप देखो इसको रिकवर करने के लिए कितना टाइम लगा। इसको रिकवर करने के लिए करीब करीब 7 साल के आसपास लग गए हैं। उसके बाद जाकर के निफ्टी ने कहीं आपको 2-3% के आसपास का रिटर्न दिए हैं। तो जब मार्केट क्रैश आता है तो काफ़ी लंबा समय ऐसा होता है जहां पे आपको कोई रिटर्न नहीं मिल रहे होते। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, 2013 से लेकर के आप आने वाले नेक्स्ट 5-6 साल को देखते हो तो आपको 100% के रिटर्न दिए हैं निफ्टी। मतलब जो सबसे बड़ी 50 कंपनियां हैं उन्होंने आपको इतने तगड़े रिटर्न दिए हैं। तो इसी वजह से आज हम ऐसी कंपनियों के बारे में बात कर रहे हैं जो कि आने वाले टाइम पे बहुत अच्छे तरीके से रिकवर कर सकती है और इस समय पे आपको ओवरसोल्ड जोन के अंदर दिख रही है। हो सकता है निफ्टी डांस करता रहे थोड़ा बहुत आगे पीछे ऊपर नीचे, लेकिन जैसे ही आपको इंटरेस्ट रेट कम होते हुए दिखेंगे तो आपको ये सारी कंपनी जरूर रैली बनाती हुई दिख सकती हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे जानते हैं वो कौन सी कंपनियां होने वाली हैं जो आपके एटलीस्ट वॉच लिस्ट के अंदर होनी चाहिए। अगर आप स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करना पसंद करते हो तो अमृतांजन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। फंडामेंटल वाइज काफी शानदार कंपनी है, मेनली साउथ इंडिया के अंदर ये फोकस करती है, वहां पे बाम बनाती है, सैनिटरी पैड बनाती है और इन सारी चीजों में ये कंपनी काम करती है। अगर आप ग्रोथ देखोगे तो काफी शानदार ग्रोथ आती है बीच में, लेकिन जैसे जैसे मार्केट का इंटरेस्ट खत्म हो रहा है स्मॉल कैप कंपनी की साइड, मिड कैप कंपनियों की साइड, क्योंकि ज्यादातर लोग अभी लार्ज कैप कंपनियों में घुसने की कोशिश कर रहे हैं, इसी वजह से ये कंपनी आपको नीचे की साइड आते हुए दिख रही है। ऑब्वियसली जो क्वार्टरली और ईयरली रिजल्ट्स है उसके अंदर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम दिख रही है क्योंकि ओपीएम इनके कम है, इनके पास ऑब्वियसली प्राइसिंग पावर नहीं है जैसा आपको हिंदुस्तान यूनिलीवर के आसपास दिखती है। लेकिन हिंदुस्तान यूनिलीवर में आपको 8% 10% की ग्रोथ दिखेगी, वहीं पे जो अमृतांजन है यहाँ पे आपको नेक्स्ट लेवल ऑफ ग्रोथ देखने को मिल रही है क्योंकि अपने नए नए प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करते जा रहे हैं, ऊपर से जो एक्सपेंशन है वो भी धीरे धीरे कर रहे हैं। इनिशियल लेवल पे जैसे मैंने बताया साउथ इंडिया के अंदर ये मेनली फोकस करते थे और नॉर्थ इंडिया के अंदर भी ये अपने एक्सपेंशन को मूव कर चुके हैं। और आपका 2 से 3 साल का विजन है तो 2 से 3 साल के लिए मुझे लगता है ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो सकती है। स्मॉल कैप के अंदर अगर रैली आती है तो मुझे लगता है ये कंपनी काफ़ी तेज़ी से भागते हुए दिखेगी, बिकॉज फंडामेंटल वाइज कोई दिक्कत नहीं है। इन्फ्लेशन की वजह से चीज़ें आ गई हैं नीचे क्योंकि जो रॉ मटेरियल की कॉस्ट में बढ़ गए हैं, इनके ओपीएम जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वो कम हो गए हैं। स्मॉल कैप होने के कारण इनके पास वो प्राइसिंग पावर नहीं जो कि एचयूएल के पास आती है, और आई होप आगे जाकर के ये वो प्राइसिंग पावर और एक ब्रांड वैल्यू अपने लिए क्रिएट कर लेंगे। और अगर आप देखते हो यहाँ पे जो एक मेजर सपोर्ट बनता हुआ दिखता है वो दिखता है पाँच सौ सत्ताईस रुपये के आसपास, 527 के आसपास एक मेजर सपोर्ट दिखता है जहां पे हमारे लिए एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है।
आरएसआई की बात करोगे 31.27 के आरएसआई पे कंपनी ट्रेड कर रही है, मतलब फियर जोन के अंदर आ चुकी है। जो हमारा अगला स्टॉक होने वाला है उसका नाम है बजाज फाइनेंस। आप बोलोगे ये तो बहुत बड़ी कंपनी है, सब जानते हैं, सब जानते ज़रूर है, लेकिन ज़्यादातर लोग इसके अंदर इन्वेस्ट नहीं करते। कहते हैं यार बहुत ज़्यादा बड़ी कंपनी है, कितने लेवल की ग्रो हो सकती है। आप ये समझो ये एक एनबीएफसी कंपनी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है। यहाँ पे आपको बीटा हाई देखने को मिलता है और अल्फा भी हाई देखने को मिलता है। मतलब जब मार्केट गिरती है तो बहुत तेज़ी से ये कंपनी नीचे आते हुए दिखेगी और आपको ऑलमोस्ट बॉटम आउट होते हुए दिख रही है। अगर आप 2020 से कंपेयर करोगे तो 2020 में जो इसका ऑल टाइम हाई था वो था चार हज़ार नौ सौ बावन रुपये के आसपास। वहीं पे इस समय पे कितना है, 5500 के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। तो अपने ऑल टाइम हाई के रेवेन्यू कर रही है, लेकिन ऑल टाइम हाई के प्राइस पे नहीं है, आपको 2 साल पुराने 3 साल पुराने प्राइस पे देखने को मिल रही है। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए। ऑब्वियसली यहाँ पे आपको रिस्क थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलेगा क्योंकि फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर काम करती है, इंटरेस्ट रेट हाई है तो ऑब्वियसली हो सकता है इनके जो रेवेन्यू है वो थोड़े कम हो जाए, क्योंकि जब इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होते हैं तो ज़्यादातर लोग लोन लेना पसंद नहीं करते। और एनबीएफसी कंपनी के लिए क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि इनके पास पैसा आए, क्योंकि बैंक भी ऐसे ही काम करता है, वो आपसे पैसा लेता है 5 6 7 परसेंट के एफडी रेट पे और सामने वाले को देता है 8 से 9 परसेंट दस परसेंट के इंटरेस्ट रेट के ऊपर। और यहीं पे अगर आप एनबीएफसी होती है तो आपको 8% के आसपास का इंटरेस्ट मिलता है। और अगर आप इससे लोन लेते हो, कंज्यूमर ड्यूरेबल चीज़ें खरीदते हो, हो गया फ्रिज हो गया, एसी हो गया, मोबाइल हो गया, आपको 12% के इंटरेस्ट तक पर ये देता है। तो इसी वजह से हो सकता है अभी आपको थोड़ी दिक्कत देखने को मिलेगी, लेकिन लॉन्ग टर्म के अंदर बजाज फाइनेंस जैसी कंपनी शायद ही दिखे और काफ़ी तगड़ी कंपनी है। जिस दिन इसने रैली देना शुरू कर दिया ना तो कम से कम 27% तक के अप आपको बहुत ही आसानी से देखते हुए मिलेगी, जो कि आप यहाँ से यहाँ तक का ही कैलकुलेट कर सकते हो। लास्ट 3 साल के अंदर ऑलमोस्ट 0% के आसपास है, या फिर 4-5% 10% आप मान सकते हो। इससे ज़्यादा रिटर्न इस कंपनी ने नहीं दिए हैं। मैं बहुत ही ज़्यादा बुलिश हूँ इसके ऊपर। मेरा अपना पर्सपेक्टिव है, आपका क्या है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हो। करंटली जो आरएसआई चल रहा है 33.32 के आरएसआई पे चल रही है कंपनी, मतलब एक्सट्रीमली फियर जोन के अंदर आ चुकी है। तो हमारी अगली कंपनी होने वाली है उसका नाम है इन्फोसिस। आप बोलोगे यार आप फिर से लार्ज कैप की साइड आ गए। भाई अगर मेरे को एक अच्छी कंपनी सस्ते प्राइस के ऊपर दिख रही है तो मैं उसको क्यों ना खरीदूं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ देखो ये शेयर बाजार है, इसके अंदर 5000 से ज़्यादा कंपनियां हो सकती हैं कि लिस्ट हों, लेकिन अगर आप फंडामेंटल वाइज जाओगे, ग्रोथ वाइज जाओगे, सस्टेनेबिलिटी के वाइज जाओगे, आप ऐसी कंपनियां ढूंढोगे जहां पे आपको एक स्टेबिलिटी के साथ रिटर्न मिले, वहीं पे ग्रोथ आपको कम से कम 15 से 17% की मिले। तो यार ऐसी कंपनी अगर हमें अच्छे प्राइस पे मिल रही है तो हम क्यों ना खरीदें। तो इसी वजह से हम इन्फोसिस की बात कर रहे हैं और अच्छी कंपनी आपके पोर्टफोलियो में होना एक बहुत अच्छी बात है। हाई इन्फ्लेशन वाले एनवायरनमेंट के अंदर कंपनियां बहुत सारी होंगी, बंद हो जाएंगी, तो इसलिए स्टेबिलिटी ज़रूरी है। मैंने रिसेंटली इन्फोसिस को खरीदा है, इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस भी कर रहा हूँ। अगर आप देखोगे तो कि मेजर सपोर्ट है इसका ये वाला, ठीक है, तो अपने मेजर सपोर्ट के आसपास ऑलरेडी आ चुकी है। 50 डे मूविंग एवरेज को ये तोड़ चुकी है, 200 डे मूविंग एवरेज के अभी भी ऊपर है। मुझे लगता है एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन रही है, यहाँ पे 2-3 बार टच कर चुकी है सपोर्ट को, देखना होगा इस बार ये इसको तोड़ेगी या नहीं तोड़ेगी। अगर ये नहीं तोड़ती तो मुझे लगता है आपको आसानी से जो कंपनी है 1613 रुपये के आसपास आता हुआ दिखेगा, क्योंकि यही इसका एक रेजिस्टेंट बन रहा है। अच्छी अपॉर्चुनिटी है शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म दोनों इन्वेस्टर्स के लिए।
जो कंपनी का आरएसआई चल रहा है 36.35 के आरएसआई पे कंपनी ट्रेड कर रही है। जो हमारी अगली कंपनी होने वाली है उसका नाम है H D F C A M C। अब जितने भी बड़े यूट्यूबर को देखोगे, जो भी यूट्यूब पे आके डिस्कस करते हैं स्टॉक के बारे में, इनिशियल लेवल पे ज़्यादातर लोग बोलते हैं H D F C A M C जो है बहुत अच्छी कंपनी है और इस जैसी कंपनी दूसरी नहीं मिलेगी आपको। लेकिन जब मार्केट नीचे जाती है, ये नीचे जाती है ना, कोई डिस्कस नहीं करता और ज़्यादातर वो ज़्यादातर लोग फंसे रहते हैं कि यार H D F C A M C में करना क्या है। आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट दिखाता हूँ मैं आपको। अगर आप इसका आईपीओ प्राइस देखोगे तो वो कितना था, वो करीब करीब आपको दिख रहा था सत्रह सौ तैंतीस रुपये के आसपास। आज से कब हुआ ये इसका आईपीओ? 2018 में इसका आईपीओ आया, ठीक है। पाँच साल के बाद, करीब करीब पाँच साल के बाद आपको कितने रुपए में मिल रहा है? आपको सोलह सौ चौवन रुपए में मिल रहा है। तो अगर आप देखोगे कितनी भी हाई वैल्यूएशन होगी तो प्रीमियम जो वैल्यूएशन इसे मिली होगी उस समय पे वो आपको नीचे आते हुए दिखी है। दूसरी चीज़, ऑब्वियसली रेवेन्यू में थोड़ी दिक्कत है। जैसे हमें पता है डेट म्यूचुअल फंड के अंदर टैक्स बढ़ा दिया है, उसको और एफडी को कहीं ना कहीं कंपैरिजन करने की कोशिश की जा रही है। ऑब्वियसली डेट म्यूचुअल फंड में दिक्कत है, एएमसी वाले बिजनेस में दिक्कत है। क्यों? क्योंकि दो साल से रिटर्न नहीं मिले तो जितने भी म्यूचुअल फंड के अंदर नए इन्वेस्टर्स आए थे वो छोड़ करके चले गए। ऑब्वियसली ये बात ठीक है, लेकिन आप एक चीज़ समझो, जिस दिन यहाँ पे आपको रैली दिखेगी ना, किसके अंदर, STOCK MARKET के अंदर, शेयर बाजार के अंदर, उस दिन आपको H D F C A M C में जिस लेवल की रैली मिलेगी, शायद ही नेक्स्ट मल्टी बैगर आपको बनता हुआ दिख सकता है। क्योंकि पाँच साल के अंदर कोई रिटर्न नहीं है। फाइनेंशियल सेक्टर बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल होता है। आप यहाँ पर देख लो बस एक चीज़, ठीक है, सोलह सौ अस्सी रुपये से भागना इसने शुरू किया था, कितने दिन में, मुश्किल से दस पंद्रह दिन में बाईस सौ रुपये तक पहुंच गया था। तो ये चीज़ आपको समझनी है कि जब ग्रोथ आती है ना ऐसी कंपनियों में जो कि अंडरडॉग कंपनियां होती है, जो कि किसी सेक्टर के दिक्कतों की वजह से घूम रही होती है। आपने वॉरेन बफे जी को सुना होगा, लेकिन हम लोग अप्लाई नहीं कर पाते कि अगर किसी बिजनेस में दिक्कत है शॉर्ट टर्म के लिए तो हमें उसको खरीदना चाहिए। और सेम चीज़ मुझे लगता है H D F C M C में है। मेरे पर्सनल अकाउंट के अंदर है, मैं इसके अंदर धीरे धीरे पोजीशन बिल्ड कर रहा हूँ। ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा पैसा नहीं डाल रहा क्योंकि मेरे को थोड़ा डाइवर्सिफाइड भी करना है, क्योंकि मेरे पास और भी कंपनियां हैं। तो मैं इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहा हूँ, पाँच सात परसेंट के आसपास अपने पोर्टफोलियो का इसमें इन्वेस्ट करूंगा। आपको करना है तो आप ज़रूर कर सकते हो। मेरे हिसाब से बहुत अच्छी वैल्यूएशन के ऊपर इस समय पे अवेलेबल है। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव की वजह से मुझे लगता है ग्रोथ आ सकती है। अगर आपका तीन से चार साल का विजन है तो मुझे लगता है ये आपको बहुत अच्छे रिटर्न बना करके दे सकता है। आरएसआई की बात करोगे 33.28 के आरएसआई पे कंपनी ट्रेड कर रही है, जो कि एक फियर जोन माना जाता है। हमारी जो अगली कंपनी होने वाली है एस्ट्रल पाइप वायरिंग और इन सब में इसका बहुत ही बड़ा मोट है, बहुत ही लीडर कंपनी आपको देखने को मिलती है। इसका जो वैल्यूएशन है 64 के पीई पे अभी ये कंपनी ट्रेड कर रही है। ऑब्वियसली जो वैल्यूएशन है काफ़ी हायर साइड पे है, प्रीमियम वैल्यूएशन कंपनी को मिला हुआ है। लेकिन अगर आप देखते हो तो बहुत बड़ी कंपनी नहीं है, मिड कैप की कंपनी है। तो मिड कैप की कंपनी के अंदर थोड़ी ऑलरेडी दिक्कत है। लार्ज कैप को ब्रेकआउट जरूर मिल गया है, लेकिन जो small cap mid cap company है अभी उसको ब्रेकआउट नहीं मिला है। अगर आप ऑल टाइम हाई से नीचे तक का चीज़ें चेक करोगे तो करीब करीब आपको 27% के आसपास का डिस्काउंट देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा डिस्काउंट मुझे लगता है इस कंपनी के अंदर है। अगर इसके रेवेन्यू अच्छे आते रहते हैं तो बहुत अच्छी ग्रोथ मिलेगी। मार्केट के अंदर सिर्फ रैली आने की देर है, जितने स्टॉक मैं डिस्कस कर रहा हूँ ना, ये आपको भागते हुए मिलने वाले हैं। जैसे ही बुल्स आएंगे, जैसे ही आपको मार्केट सेंटिमेंट अच्छे होते हुए दिखेंगे, जैसे इंटरेस्ट रेट कम होते हुए दिखेंगे, तो आपको एक नेक्स्ट लेवल ऑफ जो बुल रन मिलेगा ना, वो इन सारी कंपनियों में आपको देखने को बहुत शानदार मिलेगा। फाइनेंस सेक्टर के अंदर बहुत सारा देखने को मिलेगा, पाइप सेक्टर के अंदर बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि लास्ट 3-4 साल में इन कंपनियों ने कोई रिटर्न नहीं दिया है और धीरे धीरे अपने प्रीमियम वैल्यूएशन को छोड़ करके अंडर वैल्यूड वाले सेक्टर में आती है। मुझे लगता है अच्छी अपॉर्चुनिटी जो आपको बनती हुई दिखेगी अगर आप बहुत ही ज़्यादा सेफ खेलना चाहते हो, वो है बारह सौ सैंतीस रुपये के आसपास एक अच्छा सपोर्ट बनता है। यहाँ पर भी इसने सपोर्ट लिया था, यहाँ पर भी सपोर्ट लिया था, और जिस तरीके से ये फॉल हो रहा है मुझे लगता है यहाँ पर आकर के एक सपोर्ट ज़रूर लेना चाहिए इसे। तो ये कुछ ऐसी कंपनियां थी जो मुझे लगता है इस समय पे अच्छे बाइंग प्राइस के ऊपर अवेलेबल है, किसी भी रिटेल इन्वेस्टर के लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। ऑब्वियसली आप इस वीडियो को एज एजुकेशन पर्पस लेना। अगर आपको ये वीडियोस पसंद आई तो मुझे बताना आपके पास कौन से stocks हैं या फिर आप कौन सा स्टॉक लेने वाले हो। ये कोई बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। I hope आप ये चीज़ समझते होंगे। Thank you so much for watching this video. Tata bye bye, signing off.